एक गाव में किसान और उसकी पत्नी रहते थे, उन्हें एक दिन अपने खेत में नेवले का बच्चा मिला, दोनों उस नेवले के बच्चे को अपने घर ले आए, और उसका पालन पोशन करने लगे, कुछ समय बाद नेवले का बच्चा बढ़ा हो गया और उनके घर में रहन लिया, नेवला हमेशा उस शिशु के आसपास खेला करता था, परन्तु किसान की पत्नी हमेशा चिंतित रहती थी कि कहीं नेवला उनके बच्चे को काट ना ले, एक दिन किसान काम पर गया और उसकी पत्नी बच्चे को सोता हुआ छोड़कर कुए से पानी लेने गई, ने बच्चे की देखरेक कर रहा था, उसी समय घर में एक साप आ गया, जैसे ही नेवले ने साप को देखा उसने साप पर हमला कर उसे मार दिया, जब किसान की पत्नी पानी लेकर लोटी उसने नेवले के मुह पर खून देखा, किसान की पत्नी ने सोचा नेवले ने उसके बच शे को मार डाला